अस्सलाम वालेकुम सभी को हैप्पी Christmas. हैप्पी Christmas के मौके पे आज मैं आपको मीठा बनाने की रेसिपी बताऊंगी, जो सभी अपने घर पे बहुत ही आराम से बना सकते हैं। किसी त्यौहार के मौके पे ये बना सकते हैं, जब भी कोई गेस्ट आए, मीठा खाने के दिल हो तो जिसे जल्दी से हम बना सकते हैं। उसके लिए मैंने हाफ़ कप दूध ली है, चीनी है अपने टेस्ट के साथ मिलेंगे, मिल्क पाउडर है, ये भी हाफ़ है, इस चार से पाँच चम्मच मिल्क पाउडर है। और मैंने चार से पाँच बादाम को तीन इलायची डाल के मैंने इसे पाउडर करके रखी है। और ये मलाई है, सभी के घर पे रहता है। अब मैं इसे मिक्स करेंगे, हम सब मिक्स नीचे रख के कर देंगे कि मिल्क पाउडर हम गैस बाद में जलाएंगे। पहले मैंने दूध इसमें ऐड करना है। ये इतना टेस्टी लगता है, आप एक बार बनाएंगे तो बार बार बनाने का आपको दिल करेगा। उसके बाद मिल्क पाउडर है, मिल्क पाउडर का जगह आप मिल्क मेड भी यूज़ कर सकते हैं, ये भी ऐड कर दी मैंने। चीनी अपना टेस्ट के हिसाब में डालेंगे क्योंकि मिल्क पाउडर मीठा रहता, इसलिए मैं एक चम्मच चीनी ऐड करूँगी, ज़्यादा नहीं करूँगी। उसके बाद जो हम बादाम रखे हैं पाउडर करके वो भी ऐड कर देंगे। उसके बाद मैंने जो मलाई रखी है वो भी ऐड कर देंगे। अब ये सबको हम अच्छा से मिक्स कर देंगे। मिक्स करे करने चढ़ाने से क्या है, हमारा सब अच्छा से मिक्स हो जाएगा, नहीं तो गैस में रखने से मिक्स नहीं होएगा, ढीला ढीला हो जाएगा। हम अच्छे से मिक्स करने के बाद फिर हम गैस में रखेंगे। अब मैंने इसमें अच्छा से मिक्स कर दी है। अब गैस को मीडियम कर देंगे, ये एकदम गाढ़ा गाढ़ा हो जाएगा, एकदम खोया का तरह हम बनाएंगे इसे। मैंने चार से पाँच पाँच से ब्रेड को मैंने इसका साइड्स को कट्स करके रखी है मैंने। इसे फेंकेंगे नहीं, इसे हम ब्रेड क्रम बना के फ्रिज में रख देंगे। जब भी कोई रेसिपी बनाना हो तो हमें यूज़ होएगा। मैंने छः पीस ब्रेड ली है। तब तक सारा ब्रेड को हम बेल देंगे ऐसा ऐसा करके, बेल बेल के साथ ब्रेड को हम रखेंगे। इसका बाद फिर मैं सेट करके दिखाऊंगी। अब मैंने टेस्टी सा अंदर का फीलिंग बना के तैयार कर दी है। ब्रेड के अंदर जो हम ऐड करेंगे वो मैंने तैयार कर दी है। अब उसके लिए लिक्विड बनाने के लिए मैंने वही वही पैन में एक कप दूध और हम ऐड करेंगे। दूध में ही मैंने दो चम्मच मिल्क पाउडर और ऐड करना है। अब इसे हम कंटिन्यू हिलाएंगे। इसी में एक चम्मच चीनी और हम ऐड करेंगे। आप अपना टेस्ट के हिसाब से ऐड करें। अब इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। ये भी दूध हमें एकदम गाढ़ा करना है। मैंने मिल्क पाउडर इसलिए ऐड करी थी दूध हमारा एकदम गाढ़ा हो जाए।
इसे तीन से चार मिनट इसे हम और पकाएँगे, गैस को ज़ोर कर देंगे, बॉईल होने के बाद गैस को एकदम सिम में करके इसे पकाएँगे हम। अब इसमें हम एक ड्रॉप फ़ूड कलर ऐड करेंगे, जो हम केक में ऐड करते हैं वो आप मांगते हैं इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हमारा breadroll के लिए स्टफिंग भी तैयार हो गया है, दूध भी तैयार हो गया है। अब इसे हम फिलिंग करेंगे, एक चम्मच भर के हम इसे लेंगे। जो स्टफिंग जो बनाए हैं साइड में रखेंगे इसके एकदम। उसका बाद हम इसे टाइट से दबा के इसे बंद कर देंगे। बहुत ही इजी आराम से हो जाएगा इसे। इसी तरह हम बाकी सब भी तैयार करके फिर मैं आपको दिखाऊंगी। सेट करके एक जगह रखते रहेंगे। अब मेरा breadroll को मैंने सेट करके रख दी है। अब इसके ऊपर जो मैंने दूध बनाई थी वो इसके ऊपर से हम ऐड कर देंगे कि ऊपर अंदर से ही बहुत ही टेस्टी रहेगा इसका फ्लेवर जो मैंने बनाई है, और ऊपर से भी इसका फ्लेवर बहुत ही टेस्टी रहेगा। इस तरह एक बार ज़रूर बना के देखिए, आपको इतना टेस्ट लगेगा, बच्चे बच्चे तो चट कर जाएंगे। और ये जब हम किसी को सर्व करेंगे वो टाइम ऊपर का स्टफिंग डालने से बेहतर रहेगा, नहीं तो फिर ये एकदम सॉफ्ट होके सख्त हो जाएगा। फ्रिज में नहीं रखेंगे इसे हम, डालना और खाना। अच्छे से पोर कर देंगे इसे हम। अगर मेरा breadroll का रेसिपी आपको अच्छा लगा हो तो अब तक भी जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और अपना फ्रेंड को भी शेयर करिए। Thank you.